हैलो गाईज कैसे आप लोग आई होप अच्छे होंगे मैं तो बिलकुल अच्छी नहीं हूँ पर बच्चे घर में बोर हो रहे थे तो बच्चों को लेकर थोड़ा सा बाहर गई थी मैं प्रिंसी और इंजल को लेकर और मेरी चोटी भावी मेरे साथ में थी तो थोड़ा सा बच्चों को घुमाने लेके आई हूँ यह हमारे गाउं का तालाब है तो हम लोग तालाब के बहार से निकल रहे हैं अभी और दोनों बच्चे हमारे रिक्षे में बैठे हैं यह थोड़ा सा मार्केट का भी ब्लॉक बनाया है और है तो यह प्रिंसी बैठी ह और इंजल वीडियो बना रही है यह हमारे गाओं का मार्केट है यह मेरी सामने से निकल गया इस्कूल है यह बड़ा स्पटाल है सरकारी और बस ही सरकारी स्पटाल है थोड़ा साग्डिक्टेशन के धर भच्चों बनाई जाएंगे यह बहुत बड़ा है हमारे हिंगा का सरकारी हों गया है और होटेल है भविये नया होटेल से अभी हमारा गायों गायों जैसा काफी इंप्रूब हो गया है और यह सारी जमीन जो है पहले खेते अभी प्लॉटिंग हो चुकी है तो यहां पर अभी एनी लोग घर बनाएंगे रहने के लिए और यह एक बड़ी सुसाइटी है यह जो बाहर बॉंडरी दिख रही है यह बड़ी सुसाइटी है अंदर इसके भी बड़े बड़े बंगलो टाइप के बनाए जाएंगे वो बेचेंगे फिर तो यह आ गए हम लोग स्टेशन के इधर तो अभी स्टेशन के बाहर ही हम लोग हैं और यह सब स्टेशन की ही जगे है रेलवे स्टेशन की और बस बच्चे लोग बहुत जादा बोर हो रहे थे क्योंकि घर में सब उदासी का माहौल था और बच्चे लोग अर्जस नहीं कर पाते जादा ये सब माहौल में और प्रिंसी तो फर्स टाइम गई थी तो उसको सब रोते रोते लोग देखके वो भी हमेशा उदास रहती थी और मुझे रोता हुआ देखके वो भी रोने ल होना है यहां पे मुम्बई से अभी एक ही बार गाड़ी आती है हपते में तो अभी यहां पे देखो जंडा आया है यह जंडा बंधन हुआ था ना पंदर अगस का तो देखो कितना प्यारा लग रहा है हमारे यहां का फ्लैक बहुत सुन्दर बादल भी एकदम अच्छे लग रहे हैं और बहुत बादल चाय हुए थे और बारेज भी गिर रही थी तो अभी हम लोग स्टेशन से निकल चुके हैं रेलवे स्टेशन से और अभी हम लोग जाएंगे बस स्टॉप साइट क्योंकि वो भी न्यू बन गया है बहुत अच्छा सा तो हम लोग बच्चो हम लोग आज की वीडियो का यहीं पर करते हैं एंड अपना ख्याल रखें अपनों का ख्याल रखें और हमेशा खुश रहें तब तक के लिए बाए बाए टेक क्यार लव यू ऑल की बॉचिंग